क्विज नंबर नाइन निषेचन पर आधारित है, यानी इस क्विज में आपसे निषेचन पर आधारित कुछ दस प्रश्न पूछे जाएँगे, जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, बिना निषेचन के बीज बनने की क्रिया को कहते हैं। अगर आपने चुना है ऑप्शन सी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी बिना निषेचन के बीज बनने की क्रिया को हम अनिषेक बीजता कहते हैं। नाम से पता चल रहा है अनिषेक बीजता, यानी अ यानी बिना निषेक यानी निषेचन के, और बीजता यानी बीज का बनना, यानी अनिषेक बीजता में क्या होता है, बिना निषेचन के बीज बनना जो क्रिया होती है उसे हम अनिषेक बीजता कहते हैं। इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो अनिषेक जनन होता है वो क्या होता है, बिना निषेचन के फल का निर्माण क्या कहलाता है, अनिषेक जनन कहलाता है। और अनिषेक फलन क्या कहते हैं, अनिषेक फलन में होता है जब बीज जो सॉरी जो फल है वो बीज रहित हो, उस फल को तो हम अनिषेक फल कहते हैं और इस क्रिया को हम अनिषेक फलन कहते हैं। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये तीन है, अनिषेक जनन, अनिषेक फलन और अनिषेक बीजता। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, रोगग्रस्त पादप से रोग मुक्त पादप के किस भाग से बनता है, यानी रोगग्रस्त पादप रोग मुक्त पादप में किस प्रकार बदलता है। अगर आपने चुना है ऑप्शन सी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी रोगग्रस्त पादप होता है वो उसे अगर रोग मुक्त पादप में बदलना हो तो उसका हम शीर्षस्थ भाग लेते हैं या फिर ऊपरी भाग लेते हैं, क्योंकि वही भाग पादप का रोग मुक्त भाग होता है और उसके कारण हम रोग मुक्त पादप का निर्माण कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, बहुभ्रूणता की खोज की, यानी आपको बताना है बहुभ्रूणता की खोज किसने की। अगर आपने चुना है ऑप्शन डी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी बहुभ्रूणता की खोज एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने की। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, बहुभ्रूणता की खोज किस पादप में की गई। आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए पांच सेकंड दिए जा रहे हैं। अगर आपने चुना है ऑप्शन ए तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी संतरों के बीजों में बहुभ्रूणता की खोज की गई। किसने की थी? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने बहुभ्रूणता की खोज संतरों के बीजों में की। संतरों के बीज में क्या था? एक से अधिक भ्रूण थे, यानी बहुभ्रूणता थी। तो संतरों के बीजों में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने बहुभ्रूणता की खोज कर दी। अगला क्वेश्चन है, बहुभ्रूणता किसका सामान्य लक्षण है?
अगर आपने चुना है ऑप्शन बी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी बहुभ्रूणता अनावर्त बीजी पादपों का सामान्य लक्षण है, या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि अनावर्त बीजी पादपों में बहुभ्रूणता पाई जाती है। अगला क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कभी-कभी बीजांडकाय या अध्यावरण की कोशिका से, सॉरी, अध्यावरण की कोशिका सक्रिय होकर भ्रूण बनाती है, इसे हम क्या कहते हैं? अगर आपने चुना है ऑप्शन सी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी जब कभी-कभी जो बीजांड काय या अध्यावरण की कोशिका होती है, द्विगुणित अध्यावरण या द्विगुणित बीजांड काय की कोशिका होती है, उससे अगर भ्रूण का निर्माण हो, भ्रूण कैसा होगा, द्विगुणित भ्रूण का निर्माण हो, तो इस प्रकार की भ्रूणता को हम क्या कहते हैं, अपस्थानिक भ्रूणता कहते हैं। इसे याद कैसे किया था, अपस्थानिक किसे कहते हैं, जो बगलों से निकले आए या फिर जो सामान्यतः पादपों में पाई जाती है लेकिन उससे अलावा और किसी से हो जाए। और हमें पता है कि भ्रूण का निर्माण किससे होता है, अंड कोशिका से, लेकिन जब बीजांड काय या अध्यावरण से बने भ्रूण तो उसे हम क्या कहेंगे, अपस्थानिक, और भ्रूणता तो है ही, तो यानी इसमें इसे क्या कहेंगे, अपस्थानिक भ्रूणता कहेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, बीजांड काय में एक से अधिक भ्रूण कोश किस पादप में होते हैं? अगर आपने चुना है ऑप्शन सी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कैजुराइना पादप में बीजा, सॉरी, कैजुराइना के बीजांड में एक से अधिक भ्रूणकोश होते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, सूक्ष्म प्रवर्धन में किस तकनीक द्वारा व्यापारिक स्तर पर पौधों का संवर्धन किया जाता है? अगर आपने चुना है ऑप्शन सी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी सूक्ष्म प्रवर्धन में ऊतक संवर्धन तकनीक द्वारा हम क्या करते हैं, पौधों का संवर्धन करते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय भ्रूण विज्ञान के जनक कौन है? यानी आपको बताना है कि भारतीय भ्रूण विज्ञान विज्ञान के जनक कौन है। अगर आपने चुना है ऑप्शन डी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी भारतीय बहुभ्रूणता या फिर भ्रूणता की खोज किसने की थी, पंचानन माहेश्वरी ने की थी, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, भारतीय भ्रूण विज्ञान का जनक कहा जाता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, नारियल का रेशा उत्पन्न करने वाला भाग निम्न में से कौन सा है? अगर आपने चुना है ऑप्शन ए तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी बाह्य फल भित्ति। हमें पता है कि एक फल में क्या होता है, बीज होता है, बीज चोल होता है और फल होता है। और वो फल जो होते हैं उसमें तीन भित्तियाँ होती हैं, बाह्य फल भित्ति, अंतर भित्ति और मध्य फल भित्ति। जो अंदर वाली होती है उसे हम अंतः फल भित्ति कहते हैं, बीच वाले को मध्य फल भित्ति और बाहर वाले को बाह्य फल भित्ति। यानी नारियल में एक जो रेशा होता है उसे हम बाह्य फल भित्ति कहते हैं, उसमें जो कठोर भाग होता है उसे हम अंतर, अंतः फल भित्ति कहते हैं और उसके अंदर जो वाइट होता है उसे हम कहते हैं मध्य फल भित्ति और उसके अंदर एक बीज होता है।